Hello guys, welcome to Sagar Robotics. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम एक analog voltmeter बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो यहाँ पर इस voltmeter को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले जो ग्लू स्टिक आती वो ले ली। तो इस ग्लू स्टिक का मैंने एक छोटा सा पीस कट कर लिया है। अब इसके बीचों बीच आपको एक छेद कर देना है। अगर Drill Machine है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप कील को गर्म करके भी कर सकते हैं। और उसके बाद आपको उसके अंदर एक इस तरीके की लोहे की रॉड जो है उसको डाल देना है। आप ये इसकी जगह पे जो अपने बाइसिकल का स्पोक होता है उसको भी डाल सकते हो। तो इस तरीके से कुछ आपको इसको डाल देना है। उसके बाद इस तरीके से आपको दो मैग्नेट्स लगने वाले। ये जो Magenet है ये आप इस तरीके की जो पुरानी मोटर आती है टॉय की उसके अंदर से निकाल सकते हो। तो इनको हमें यहाँ पर चिपकाना है। तो उसके लिए सबसे आसान तरीका है कि इसको यहाँ पर गर्म कर दिया जाए, क्योंकि ये Hot Glue है तो वैसे भी पिघल जाएगा और इसके ऊपर आसानी से ये जो मैग्नेट्स है ये चिपक जाएंगे। तो इस तरीके से हम दोनों साइड से दोनों जो मैग्नेट्स है इनको चिपका देते हैं। आप जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो ताकि इसी तरीके से और इंटरेस्टिंग वीडियो आपको आगे भी मिलते रहे। तो अब यहाँ पे मैंने एक PVC Pipe का टुकड़ा कट किया और उसको गैस पे हीट करके इस तरीके से बना लिया और दो इस तरीके की पीवीसी शीट के टुकड़े ले लिए और उनके बीच में एक एक छेद कर दिया। तो इनको हम कुछ इस तरीके से यहाँ पर चिपका देते और दूसरा चिपकाने से पहले ये जो हमने बनाया था इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगाना है और जो दूसरा वाला पीस है उसको यहाँ पर ऐसे चिपका देना है। तो चलो इसको भी हम यहाँ पे जल्दी से चिपका देते हैं। तो ये काफ़ी इजी मेथड है और 100% वर्किंग voltmeter है। ये इस तरीके से यहाँ पे फ्रीली रोटेट करना चाहिए तभी ये वर्क करेगा। उसके बाद इस तरीके की चार पीवीसी की शीटें ले ली। तो इनको यहाँ पर हमें कुछ ऐसे चिपकाना है और इसको कुछ बॉबिन टाइप का बनाना है क्योंकि हमें इसके ऊपर वाइंडिंग भी करनी होगी। तो इस तरीके से यहाँ पे हम इसको चिपका देते और जो एक साइड के तो चिपक चुके हैं और जो दूसरी साइड है उसको भी हम यहाँ पे चिपका देते हैं। ये हम इसलिए चिपका रहे हैं ताकि हम जो वाइंडिंग करेंगे वो निकल ना जाए। उसके बाद यहाँ पे हमें इस तरीके की जो प्लास्टिक की कोई भी पन्नी आती है हार्ड वाली थोड़ी, उसकी शीट का टुकड़ा चाहिए, या फिर आप इसकी जगह पे जो मोटर वाइंडिंग का पेपर आता है उसका भी यूज़ कर सकते हो। जो वाइट कलर का वो बटर पेपर आता है उसका भी यूज़ कर सकते हो, या फिर ऐसी कोई भी पन्नी चल जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पे हम इसको स्क्रू ड्राइवर के ऊपर लपेट लेते हैं और इसको यहाँ पर लपेटने के बाद आपको इसको थोड़ा सा ऐसे दबा देना है जिससे कि ये इस तरीके से स्प्रिंग टाइप के शेप में आ जाए, क्योंकि हमें ओरिजिनल मेटल का स्प्रिंग तो नहीं मिलने वाला। तो हम यहाँ पे जुगाड़ से इस तरीके से प्लास्टिक का स्प्रिंग बना लेते हैं और इसको यहाँ पर इस तरीके से मैंने सेट कर दिया है और उसका एक सिरा यहाँ पे जोड़ दिया है। तो देखो जैसे ही ये घूमता है और छोड़ने के बाद उसी पोजीशन पे आ जाता है जिस पोजीशन पे पहले था। तो अब यहाँ पे मैंने जो Copper Wire है ये ले ली। तो आप ये पुरानी किसी ट्रांसफार्मर से भी निकाल सकते हो या फिर किसी मोटर के अंदर से भी निकाल सकते हो, जहाँ से आप निकालना चाहो वहाँ से, या फिर मार्केट से पाँच दस रुपये की ले आ सकते हो। तो यहाँ पर आपको फ़िलहाल इसके 45 या फिर 50 टर्न के करीब करीब लगा देना है। तो इस तरीके से यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी जो सारे टर्न्स है उनको लगा लेता हूँ और उसके बाद हम सीधा इसका डायल और टेस्टिंग करेंगे। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहो, काफ़ी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने सारे जो वाइंडिंग थी उसको कर दिया है। अब ये दोनों सिरे जो है इनके ऊपर वार्निश का इंसुलेशन रहता है, पूरे तार के ऊपर ही रहता है। तो इसकी जो सिरे है वहाँ से हमें सप्लाई देनी है, तो इसका इंसुलेशन हम रिमूव कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक पीवीसी शीट का टुकड़ा लिया और उसके अंदर कुछ ऐसा छेद कर दिया, तो उसको हम यहाँ पर चिपका लेते हैं फेविक्विक से, जहाँ पे हम इसका डायल बनाएंगे। और ऐसे एक प्लास्टिक शीट का टुकड़ा ले लिया और उसके ऊपर मार्कर के द्वारा ऐसे ब्लैक कर दिया, जिससे हम इस मीटर की सुई जो है हमारा उसको बनाएंगे। और इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से सेट करते और फेविक्विक की एक बूंद लगा देते। और इसको हमें इस तरीके की जो दो पेन की रिफिल है वो लेनी है और इधर उधर से चिपकाना है, वरना ये जो कांटा है ये हमारी सुई है ये इस तरीके से लुढ़क जाएगी। तो इसको जो हमारी लिमिट है उसको सेट करना पड़ेगा कि इतना इस साइड में और उतना उस साइड में जाना चाहिए। तो इस साइड में मैंने इतना चिपका दिया है जो कि लास्ट लिमिट है, और इस साइड में ऐसे आपको करना है। और यहाँ पे भी एक मार्किंग लगाकर यहाँ पे जो दूसरी वाली पेन की रिफिल का टुकड़ा है उसको चिपका देना है। तो ये अब इतना चलने वाला है और जैसे ही छोड़ता हूँ तो रिटर्न आ जाता है। तो अब यहाँ पे एक रेड और ब्लैक वायर ले ली, तो यहाँ पे हम पॉजिटिव में रेड और जो निगेटिव है उसके साथ ब्लैक वायर लगा देते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे मैं दोनों जो वायरें हैं उनको लपेट देता हूँ। आप यहाँ पे सोल्डरिंग भी कर सकते हो, लेकिन जो लपेटने से भी काम चल जाएगा। तो इस तरीके से मैंने लपेट दिया। अब इनके ऊपर जो हीट सिंक स्लीव है उनको चढ़ा देते और गर्म कर देते और हमारा जो मीटर है वो रेडी हो चुका है। बस इसके ऊपर डायल के अंदर कुछ लिखना बाकी है। तो यहाँ पे मैंने जो है इस तरीके से अच्छे से जो टेप है वो लगा दिया, जिससे कि ये जो वाइंडिंग है टूटे ना, ख़राब ना हो। तो अब यहाँ पे मैंने एक इस तरीके का वाइट कागज़ का टुकड़ा ले लिया और इसको हम यहाँ पे चिपका देते और इस तरीके से मैंने इसको चिपका दिया। तो ये हो गई हमारी ज़ीरो वाली मार्किंग कि अगर ज़ीरो वोल्टेज है तो यहाँ पर हमारी नीडल रहेगी, यहाँ पर हमारा पॉइंटर रहेगा। और अब इसके अंदर हम धीरे धीरे वोल्टेज देते हैं और चेक करते और इसके ऊपर लिख लेते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने वेरिएबल पावर सप्लाई ले ली है और उसको टू वोल्ट के ऊपर सेट कर दिया है, मतलब दो वोल्ट के ऊपर। तो अब दो वोल्ट इसके ऊपर देने के बाद जो सुई है, जो हमारा पॉइंटर है वो यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पे हमने टू लिख दिया और उसके साथ अब हम यहाँ पे इसके अंदर फोर वोल्ट देते हैं, मतलब चार वोल्ट देते हैं। और अब देखते हैं कि जो पॉइंटर है वो कहाँ तक जाता है। तो चार वोल्ट के ऊपर हमारा जो पॉइंटर है वो कुछ यहाँ पर आता है। तो यहाँ पे फोर वोल्ट की जो मार्किंग है उसको भी लगा लेते हैं। इस तरीके से हम सारी मार्किंग लगा लेते हैं। अगर आपके पास वेरिएबल पावर सप्लाई नहीं है तो आप इसकी जगह पे जो डिफरेंट डिफरेंट बैटरी आती है, डेढ़ वोल्ट की, नाइन वोल्ट की, फोर वोल्ट की, तो उस तरीके की जो बैटरी है उनको कनेक्ट करवा करवा के भी इसके ऊपर रीडिंग लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन वेरिएबल सप्लाई है तो काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हम जो सिक्स वोल्ट की मार्किंग है उसको भी लगा लेते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने जो सिक्स वोल्ट थी उसकी भी मार्किंग लगा ली। तो अब यहाँ पे हम एक इस तरीके से डायल जैसा कुछ बना लेते और उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखो इस तरीके से मैंने यहाँ पर डायल जैसा बना लिया और उसके अंदर सारे जो वोल्टेज थे वो लिख दिए, दो चार छः एट इस तरीके से वोल्टेज लिख दिए। और ये कुछ इस तरीके से लग रहा है, एकदम बढ़िया लग रहा है, काफ़ी अच्छे से ये दिख रहा है। तो अब इसकी वर्किंग देख लेते, टेस्टिंग देख लेते। तो अब यहाँ पे मैंने वेरिएबल सप्लाई के अंदर करीब करीब 2.5 वोल्ट के अंदर ले लिया है। तो अब देखते हैं कि ये मीटर कितना दिखा रहा है हमारा, मतलब अब इसके साथ हम तो देखो टू वोल्ट के थोड़ा सा ऊपर है और जो थ्री वोल्ट है उसके थोड़ा कम है, मतलब 2.5 के करीब करीब ये आ जा रहा है। तो ये भाई पूरा जुगाड़ से बना है, लेकिन अच्छे से वर्क कर रहा है, एक्यूरेटली वर्क कर रहा है। मतलब थोड़ा बहुत तो इधर उधर होगा ही, क्योंकि ये एनालॉग टाइप का है। जो डिजिटल है वो तो थोड़ा अच्छे से वर्क करता ही है, लेकिन एनालॉग के अंदर थोड़ा बहुत इधर उधर डिफ्लेक्शन होता ही रहता है। तो अब 4.4 के करीब वोल्टेज ले लिए हैं। ये मैं रैंडम वोल्टेज ले रहा हूँ, कोई भी वोल्टेज ले रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं कुछ सेट कर रहा हूँ। तो देखो 4.4, तो ये भी कुछ 4 और 5 के बीच में थोड़ा सा आ रहा है, थोड़ा कम दिखा रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, वो थोड़ा बहुत तो होता ही रहेगा, थोड़ा सा कम ज़्यादा दिखाएगा तो कोई बात नहीं, क्योंकि ये उतना अच्छे से एक्यूरेट हंड्रेड परसेंट नहीं वर्क करेगा, लेकिन ये अस्सी परसेंट तक इसकी एक्यूरेसी चली जाएगी। तो देखो कितना बढ़िया से हमारा जो voltmeter है वो वर्क कर रहा है। तो आप इसको बनाकर यूज़ कर सकते हो, कोई भी बैटरी के वोल्टेज आप यहाँ पे मेज़र कर सकते हो और काफ़ी अच्छे से ये आपको रीडिंग दे देगा। तो देखो छः वोल्ट के ऊपर भी ये अच्छे से वर्क कर रहा है, मतलब छः वोल्ट के ऊपर भी जा रही है जो नीडल है वो, तो काफ़ी बढ़िया से ये वर्क कर रहा है। और अगर आप इसको ट्वेल्व वोल्ट का बनाना चाहते हो तो आप, हमने जो फिफ्टी टर्न लिए थे उसकी जगह पे आप उसके जो टर्न का लिमिट है वो बढ़ाते चलिएगा, जिससे कि उसका वोल्टेज बढ़ जाएगा। तो आपको ये voltmeter कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता देना, और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑल पे सेट कर देना। मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।